तो चलो आज बनाते हैं इंस्टिंग बेसन हल्वा तो एक कढ़ाई लो उसमें डालो दो बड़े चमच देसी घी जब अच्छे से गरम हो जाएगा तो उसमें डालो दो बड़े चमच बेसन डालकर उसे अच्छे से घी में मिक्स कर लो और अगर आपको लगिए जो घी है वो ज्यादा है और बेसन कम है तो आप उसमें थोड़ा सा बेसन और डाल सकते हो जितना उसमें जरूरत हो उतना और उससे अच्छे से मिक्स कर लो मिक्स करने के बाद आप जो बेसन है उसे घी में अच्छे से भुन दो जब तक कि वो गोल्डन ब्राउं नहीं हो जाता और पूलेगा भी नहीं तो हल्वा भी अच्छा नहीं बनेगा तो मीडियम टू लो फ्लेम पर ही बकाना बेसन को अच्छे से जब तक कि वो गोल्डन ब्राउन होकर फूल नहीं जाता तो जैसे आपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पढ़ा होगा कि यह जो वीडियो है हमारा अच्छा गाराज का बेसन हलबा की जो रेसिपी है मैंने बहुत ज्यादा हैल्दी बनाने के लिए इसमें मैंने चीनी की ज़गा शुगर फ्री का यूज करा है मैंने इसमें यह मैंने इसलिए क्योंकि जो स्टिविया शुगर फ्री पाउडर है इसका जो टेस्ट वो बहुत ज्यादा हेल्दी है सबके बॉड़ी के लिए इसे आप किसी को भी दे सकते हैं कोई भी इसका यूज कर सकता है बच्छे बड़े बूढ़े कोई भी और हेल्थ है तो अगर आप डाइटिंग करते हो आप जिम जाते हो या फिर आपको डाइबिटीज है या और भी इसे इसे युज करो और आपको बहुत ज्यादा में मिलेंगी इस कि और आप ये दूद में सकते मिलघा है और तो हमारा जो है प्र Connection हे और फूर बीं चुका है और अच्छे से इसे थोड़ा सा और पकाएंगे medium to low flame पर फिर इसमें हम डालेंगे पानी पानी आपको एक साथ में ही सारा नहीं डालना थोड़ा थोड़ा करके डालना है थोड़ा सा पानी डालो उसे mix कर लो अगर आप एक साथ में ही सारा पानी डालोगे तो उसमें नम्स आ सकते हैं बॉक्स कुछ ऐसा है और यह आपको 200 ग्राम्स मिलता है 400 रुपीज में इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रे दूंगा वहां से बाए कर सकते हो और यह डालने के बाद हम इसे कर लेंगे बिल्कुल अच्छे से में और मिक्स करने के बाद जब यह पूरा अच्छे से कढ़ाई छोड़ देगा हल्वा इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा घी और मिक्स कर देंगे हल्वा है तो घी तो बनता है और अभी बिल्कुल रेडी हो चुका है लास्ट टेप है गानिशिंग जो आपको ही फेवरिट एप तो अपने फेवरिट ड बताओ कि आपको यह वीडियो कैसा लागा और अपने फ्रेंड्स के साथ फैमिली के साथ वीडियो को शेर करो लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दो और अगर आपको इस टीवी अगर पूरा डीटेल रिव्यू चाहिए तो मुझे कॉमेंट स्क्शन मे जरूर बताना बाई